एशियन गेम्स में हौकी का हल्ला बोल रहा है राजपाल एंड कमपनी गौांग जू के बाद शहा बन गए है गौांग जू में कप्तान राजपाल, संदीब सिंग, तुशार खांडेकर, शिवेंद, धरमवीर सभी का फॉर्म ला जवाब है और इसका उधारण है लगातार चार जीन हौंग कॉंग को साथ शूने से धोया पांग्रदेश को नौशूने से हराया पाकिस्तान को भी तीन दो से पठ्थनी और जापान को तीन दो से हराया अब सेमी फाइनल में मलेश्या से मुकाबला लगातार चार जीत दर्च करने के बाद भारती होकी के सामने अब असली चुनौती आ गई है इस चुनौती से अगर टीम इंडिया पार पा गई तो 1998 का इतिहास दोहरा दिया जाएगा क्योंकि आखरी बार एशियन गेम्स का गोड 1998 में ही आया था मैं चाहूंगा इस बार जीत कर ऑल्लंपिक के लिए भी वर्थ हशिल करें और 1998 में जीते थे ए मेरे Unyamolage कि ना चाहूंगा कि राजपाल सिंग है इस बार उस विक्टरी को तैतर है और आज सेशिंगेम में उसको रिकॉर्ड को ब्रेक करें और गोल्ड मेडल हमारे देश में जीत करें। लीग मुकाबले में भारते टीम ने मलेशा को तीन दो से हराया था। लिहाजा सेमी फाइनल के जंग में भारत को मलेशा के खिलाफ जीत दर्च करने के कोई दिक्कत नहीं आएगी। सेमी फाइनल के इस जंग में संदीप पर सबसे जादा लोगों की नजरेटी की हैं। क्योंकि संदीप सिंग ने अभी तक सबसे जादा दस गोल दाके हैं। जो टूनामेंट में सबसे जादा गोल है। पिशली बार दोहा में गोल्ड ना जीतने की कसक भारते टीम को अभी भी है। लहाजा संदीप के शांदार प्रदर्शन से भारते होकी आर्मी का मनुवल बढ़ गया है। और पूरी टीम गोल्ड पर गोल करने की ओर कदम बढ़ा चुकी है। एशियन गेम्स में हौकी के इस महा संग्राम में हर टीम जीतने की पुर्जोर कोशिश कर रही है। क्योंकि गवांग जू में जीत का मतलब लंडन ओलंपिक में सीधे एंट्री। विवेक मिश्रा के साथ स्पोर्ट्स डेस्क इंजिया नियूस।